हेलो गाईज आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आईक्यू की तरप से जल्द लोंच होने वाले एक और न्यू फ्लेक्सिफ 5G स्मार्टफोन की ये स्मार्टफोन होगा आईक्यू 12 और इस फोन के रूमर्स स्पेसिफिकेशन लिख हो चुके हैं आईक्यू 12 5G स्मार्टफोन के रूमर्स स्पेसिफिकेशन और एक्सपेक्टड प्राइस की सबसे पहला बात करते हैं फोन के बिल्ट क्वाल्टी और डिजाइन की तो प्लास्टिक कम नहीं यहां पर आपको मैटल का, मिडल का फ्रेम देखने को मिलेगा ग्लास बैक अण ग्लास फ्रन देखने को मिलने वाला है Via Doo क्वाल्टिक अंदर टोपले बिल के मिलने वाली है, डिस्पले से आपको सिखायद नहींगे, HDR10 प्लस की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, Widevine L1 की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, यानि कि डिस्पले में आपको कहीं तक भी कोई सिखायद नहीं मिलने वाली अंडर डिस्पले फिंगर पिंटे से आने की सपोर्टर फेशन लोग की सिक्योर्टी देखने को मिली तो दोस्तों बात करते हैं फोन में परफोर्मेस की बट उससे पहले अगर अपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिना और चैनल पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिना परफोर्मेस में क्वाल कॉम की एक पाउरफुल गेमिंग चिपसट देखने को मिलीगी क्वाल कॉम स्नैप डगान 8 जनरेशन 3 वाली जो की 4 नैनो मिंटर फैबरिकेशन बनी वी है एक पाउरफुल गेमिंग चिपसट है इस फोन में अब तक की सबसे पाउरफुल गेमिंग चिपसट देखने को मिलने वाली है तो यहां से आप परफोर्मेस में बिलकुल भी सिकायत नहीं होने वाली LPDDR5X वाली RAM और EFS 4.0 वर्जन वाली परफोर्मेस का सेगमेंट आपको काफी तकड़ा मिलने वाल है परफोर्मेस में आपको सिकायत नहींगी परफोर्मेस आपको फ्लैक्सिब लेविल के मिलने वाली है अब बात करते हैं फोन के कैमरा सटप की तो यहाँ पर आपको ट्रिपल लियर कैमरे का सटप देखने को मिलेगा जहाँ पर आप 8K में वीडियो रिकोडिंग कर पाएंगे लिक्स के नुशार 50 मेगा पिक्सल का मैन सेंसर होगा विद OIS की सपोर्ट देखने को मिलेगी यहाँ पर आपको अल्टर के लियर पिक्चर वीडियो रिकोडिंग देखने को मिलेगी और सेंसर देखने को मिलेगा 64 मेगा पिक्सल का मिलेगा टेली फोटो कैमरा और 64 मेगा पिक्सल का थर्ड कैमरा देखने को मिलेगा यहाँ पर आप 4K में और 8KM वीडियो रिकोडिंग कर पाएंगे अगर सैल्फी कैमरे की बात करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा आपको 32 Megapixel का सैल्फी सेंसर यहाँ पर भी आप 4KM वीडियो रिकोडिंग कर पाएंगे अब बात करते हैं फोन के बैटरी डिपार्टमेंट की तो लिक्स के अनुशार यहाँ पर आपको बैटरी के डिपार्टमेंट और देखने को मिलेगे 5000 अमिज की बैटरी होगी और 100 वाट फास चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलेगी यहाँ पर IQ12 स्रीज का दूसरा जो मोडल होगा IQ12 Pro वहाँ पर आपको 5000 अमिज की बैटरी देखने को मिलेगी और 200 वाट फास चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलने वाली है प्रो मोडल के अंदर यहाँ पर आपको अल्टरा सोनिक फिंगर पिंट स्कैनर भी देखने को मिलेगा यहाँ पर सिक्यूर्टी की तोर पर तो सिक्यूर्टी का खासा दियान रखा गया तो यह थे IQ12 5G स्मार्ट फोन के रूमर से स्पेसिफिकेशन बात करते हैं अब बात करते हैं फोन के लॉंचिंग डेट की तो एक्सपेक्टिड है यह स्रीज आपको जल्द ही देखने को मिलेगी सितमबर के एंड तक या फिर अक्टोबर के फर्स्ट वीक में ओफिसेल आईक्यू की तरब से तब तक के लिए थेंक्यू वाचिंग दिशी वीडियो जहिंद